Hello everyone, last video में हमने nutrition in animals chapter two start किया था और हमने इसके अंदर न्यूट्रिशन के बारे में जाना था कि न्यूट्रिशन क्या होता है। न्यूट्रिशन एक ऐसा प्रोसेस, एक ऐसा मोड जिसमें फूड का इंटेक किया जाता है बॉडी के अंदर और उस फूड को यूज़ किया जाता है बॉडी के द्वारा। इस प्रोसेस में हमने देखा था न्यूट्रिशन। और उसके बाद जो Animals के अंदर हम न्यूट्रिशन की बात कर रहे थे, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर में हमने ऑलरेडी प्लांट्स के अंदर न्यूट्रिशन पढ़ लिया था। Animals में जब हम न्यूट्रिशन की बात कर रहे थे तो हमने देखा था कि जो न्यूट्रिशन प्रोसेस एनिमल के अंदर होता है, सबसे पहले फूड का इंटेक किया जाता है। इंटेक किस तरीके से किया जाता है कि जो फूड को इंटेक करने के तरीके हैं, मो-, मोड्स हैं फूड को इंटेक करने के, वो सारे Animals के अंदर डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, वो वेरी करते हैं animals to animals, different different organism में अलग होते हैं सारे तरीके। कोई सक करके करता है, कोई बाइट करके और कोई स्वेलो कर लेता है फूड को डायरेक्टली। तो इस तरीके से हमने देखा था। उसके बाद हम बात कर रहे थे जो इंटेक ऑफ फूड है, फूड के इंटेक होने के बाद फूड का डाइजेशन होगा और हमने डाइजेशन स्टार्ट किया था ह्यूमंस के अंदर। ह्यूमंस में जो फूड का डाइजेशन होता है वो कहाँ होता है और इस डाइजेशन की हेल्प से फूड जो है वो स्मॉलर कंपोनेंट्स में ब्रेक डाउन हो जाएगा ताकि हमारी बॉडी उन स्मॉलर कंपोनेंट्स को इजीली यूज़ कर सके। इसीलिए इसके अंदर जो ह्यूमंस होते हैं उनके अंदर एक डाइजेस्टिव ट्रैक्ट होता है जिसको हम एलिमेंट्री कैनाल भी कहते हैं। इस एलिमेंट्री कैनाल के कुछ वेरियस कंपार्टमेंट्स होते हैं। फर्स्ट था buccal cavity, food pipe, stomach, small intestine, large intestine और एनस। ये कुछ कंपार्टमेंट्स हैं जिनके थ्रू फूड ट्रेवल करेगा, यानी कि पास होगा और फूड का धीरे-धीरे डाइजेशन होता रहेगा। यहाँ पर ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम दिखाया गया है जिसमें सारे ग्लैंड्स और एलिमेंट्री कैनाल की पिक्चर दिखाई गई है, उनकी पोजीशन दिखाई गई है कि कौन सा जो पार्ट है या फिर ये ग्लैंड है ये कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद हम फर्स्ट जो पार्ट है या फर्स्ट जो कंपार्टमेंट है एलिमेंट्री कैनाल का वहाँ से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट कंपार्टमेंट क्या था? Buccal cavity. और Buccal cavity को हम किस नाम से जानते हैं? माउथ। Buccal cavity और माउथ एक ही बात है। सबसे पहले फूड जो है वो Buccal cavity के अंदर लिया जाएगा।
Buccal cavity के अंदर जो फूड लिया जाएगा माउथ के थ्रू, जैसे ही हम माउथ में डालेंगे हमारी Buccal cavity यानी कि माउथ का जो पार्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। The process of taking food into the body is called ingestion. अब यहाँ पर एक प्रोसेस आता है, जैसे ही फूड को हम अपने माउथ में डालते हैं और Buccal cavity का जो कंपार्टमेंट है वो स्टार्ट हो जाता है, तो इनटेक ऑफ फूड यानी कि फूड का हमारी बॉडी के अंदर लेना, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? इंजेशन। इन यानी कि अंदर आना, इंजेशन जो है फूड का स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर। जैसे ही हम फूड को अपने माउथ में रखेंगे, इनटेक करेंगे, तो इस प्रोसेस को हम बोलेंगे इंजेशन। जैसे ही हम आप, अ, देखते हैं, जैसे ही आप फूड को अपने माउथ में लेते हैं, आप उसको च्यू करना स्टार्ट कर देते हैं, यानी कि उसको चबाना शुरू कर देते हैं, तो फूड क्या होगा, जैसे ही आप उसको चबाना शुरू करेंगे, किसकी हेल्प से? टीथ की हेल्प से। टीथ की हेल्प से जैसे ही फूड चबाना शुरू होगा यानी कि च्यू शुरू होगा, वो ब्रेक डाउन होने लगता है, यानी कि टूटने लगता है। किन पीसेस में? स्मॉलर स्मॉलर पीसेस में वो ब्रेक डाउन हो जाएगा, यानी कि जो फूड हमारे माउथ में आया है टीथ की हेल्प से टूटना स्टार्ट होगा। हर टूथ यानी कि जो हमारा हर दांत है हमारे माउथ में, हर tooth is rooted in separate socket. सारे अलग-अलग एक सॉकेट में एक अलग-अलग स्पेसेस बने हुए होते हैं। इस तरीके से अलग-अलग सॉकेट्स होते हैं जिनके अंदर वो रूटेड होते हैं, अच्छे से जड़ों से, अ, जुड़े हुए होते हैं हमारे दांत। और किन सॉकेट्स में प्रेजेंट होते हैं वो? गम्स में यानी कि मसूड़ों में। Our teeth vary appearance, vary का मतलब होता है चेंज, यानी कि जो हमारे टीथ हैं आपस में जो टूथ हैं वो एक दूसरे से वेरी करते हैं शेप में, साइज़ में, और उन सबका फंक्शन भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। और इसी को हम देखेंगे, ये हम पता कर सकते हैं या एक्टिविटी के थ्रू। आपको अपने हैंड्स को वॉश करना है सबसे पहले, उसके बाद मिरर के पास जाना है, मिरर में अपने टीथ को आपको देखना है, सबसे पहले उन्हें काउंट करना है। काउंट करने के बाद फिर आप अपनी फिंगर के साथ उनको फील कर सकते हैं टच करके। टच करेंगे जब आप, तो टच करने के साथ आप एक तो, अ, ये बता सकते हैं कि टोटल टूथ है कितने, और साथ में उनके काइंड्स, मतलब किस किस तरीके के हैं, उनकी शेप कैसी है, वो उनके साइज़ कैसे हैं। और हर टीथ जो है वो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करता है, कोई बाइटिंग का, कोई कटिंग का और कोई टीयरिंग का, इस तरीके से अपने फंक्शन परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहले इस फिगर के थ्रू आप देखिए कि जो टीथ की अरेंजमेंट होती हैं वो कैसे होती है।
तो आप प्रीवियस क्लासेस में भी ये पढ़ चुके हैं कि जो टीथ होते हैं उनके जो फोर काइंड्स ऑफ टीथ होते हैं। फर्स्ट है मोलर, प्रीमोलर, कैनाइन और इंसीजर। अगर हम बात करें तो ये सबसे लास्ट में हमारे होते हैं ये। उसके बाद है प्रीमोलर, उसके बाद एक होता है कैनाइन और फिर दो होते हैं इंसिजर्स। यानी कि यहाँ पर एक फॉर्मूला हो फॉर्मूला बन रहा है ट्वेंटी वन ट्वेंटी थ्री, यानी कि टू क्या होते हैं इंसीजर्स, जो वन है वो होंगे कैनाइंस, टू है फिर से प्रीमोलर और थ्री है मोलर। यानी कि आई सी पी एम आप ये याद रख सकते हैं ट्वेंटी वन ट्वेंटी थ्री से। और जैसे ही ये तो एक हाफ है लोअर जॉ का, एक लोअर जॉ की बात की गई है यहाँ पर, और लोअर जॉ में यानी कि जो नीचे का जबड़ा है उसमें एक साइड के टूथ बताए गए हैं हमें two one two three. Total अगर हम इन्हें काउंट करें two plus one three, three plus two five, five plus three eight, यानी कि टोटल एट हैं एक साइड, इस तरफ भी एट होंगे। वैसे ही ठीक इसी तरीके से जो अपर जॉ होगा यहाँ पर उसमें भी एट इधर होंगे, एट इधर होंगे, यानी कि एट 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 एट, तो टोटल फोर साइड्स एट हो गए और एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो टोटल टूथ कितने हुए हमारे थर्टी टू। लेकिन स्टार्टिंग में हमारे जो माउथ में टीथ होते हैं या टूथ होते हैं वो कितने होते हैं, ट्वेंटी एट होते हैं। जो फोर टीथ हैं लास्ट के, वन टू और इसी तरीके से अपर जाके वन टू, यानी कि जो फोर टीथ हैं, फोर टूथ ये बाद में आते हैं हमारे पास, जैसे कि जब हमें हम मैच्योर हो जाते हैं या एडल्ट हो जाते हैं, ट्वेंटी प्लस हो जाते हैं, उस टाइम पर हमारे माउथ में ग्रो करते हैं। इनको कहा जाता है विजडम टूथ। विजडम टूथ जिन्हें आप हिंदी में सुनते होंगे अपने पेरेंट्स से, अक्ल जाड़ जिन्हें कहा जाता है, तो ये बाद में हमारे ग्रो करते हैं। यहाँ पर आप फंक्शन देखिए, सबसे पहले है cutting teeth and biting teeth. Cutting मतलब कि चीज़ों को, जो भी हम फूड खाते हैं उसको कट करने के लिए और उसको बाइट करने के लिए, यानी कि काटने के लिए, उसके पीसेस करने के लिए जो टीथ होते हैं वो होते हैं इंसीजर। इंसीजर का ये काम होता है। लोअर जॉ में कितने होते हैं टोटल? फोर, और अपर जॉ में भी होते हैं फोर, क्योंकि दोनों तरफ टू टू थे, तो टोटल कितने हो गए यहाँ पर एट। उसके बाद पायर्सिंग एंड टीयरिंग, यानी कि फूड के अंदर छेद करने के लिए और उसको फाड़ने के लिए, यानी कि जैसे कि आपने कार्निवोर्स Animals में, लॉयन वगैरह में देखा होगा, जो कैनाइंस होते हैं वो लंबे होते हैं इस तरीके से, यानी कि ये जो है पॉइंटेड होता है, इसकी हेल्प से फूड को इजीली टीयर, फाड़ा जा सकता है और चीर चीर सकते हैं वो कच्चे मांस को जो खाते हैं। तो ये होते हैं कैनाइंस। अपर में भी और लोअर में भी टू टू होते हैं, तो टोटल हो गए फोर यहाँ पर। उसके बाद च्यूइंग और ग्राइंडिंग, यानी कि टीथ को च्यू करने के लिए और ग्राइंड करने के लिए। जैसे कि ग्राइंड का मतलब होता है जैसे आप मिक्सचर में, जो मिक्सचर होता है घर में, मशीन जो होती है उसकी हेल्प से बिल्कुल पीस दिया जाता है, च्यू कर लिया जाता है फूड को। तो इसके लिए होते हैं प्री मोलर भी और मोलर भी, सबका एक ही फंक्शन होता है। तो टोटल जो प्री मोलर और मोलर होते हैं, प्री मोलर टू टू यानी कि फोर फोर होते हैं एट, और मोलर सिक्स सिक्स यानी कि होते हैं ट्वेल्व। तो ये हो गए हमारे ट्वेंटी, यानी कि टेन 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 होते हैं दोनों साइड, तो ट्वेंटी हो गए यहाँ पर। तो ये टोटल कितने हो गए हमारे थर्टी टू। इसके बाद देखिए अब बात आती है कि जो माउथ है, हमारे माउथ के अंदर सेलिवरी ग्लैंड होता है, क्योंकि हमने डायग्राम में बात की थी सेलिवरी ग्लैंड सिक्रीट करेगा सलाइवा, यानी कि सेलिवरी ग्लैंड जो हमारे माउथ में है ये भी डाइजेशन में हेल्प करता है। ये एक लिक्विड सिक्रीट करता है सलाइवा, जिसे आप कई बार आप देखते होंगे जैसे ही आप अपने फेवरेट फूड को देखते हैं आपके मुंह में पानी आने लगता है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं लार। ये लार, इसको कहा जाता है सलाइवा। एक्चुअली इसका बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है। ये लार क्या करती है, सलाइवा क्या करता है, जैसे ही हम माउथ में फूड को रखते हैं उसी टाइम पे डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि हमने फूड को किसने किस में रख लिया, Buccal cavity में। और Buccal cavity हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का यानी डाइजेस्टिव सिस्टम का फर्स्ट कंपार्टमेंट है Buccal cavity. और जैसे ही Buccal cavity के अंदर हम माउथ में फूड रखते हैं वहीं पर फूड का डाइजेशन स्टार्ट होता हो, हो जाता है। और फूड के अंदर क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स होते हैं। और कौन से न्यूट्रिएंट का डाइजेशन स्टार्ट होगा, तो सबसे पहले फूड के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट होता है उसका डाइजेशन स्टार्ट होने लगता है, यानी कि कार्बोहाइड्रेट स्मॉलर स्मॉलर जो पार्टिकल्स हैं या स्मॉलर सब्सटेंसेस हैं उनमें ब्रेक डाउन होने लगेगा। और इसका प्रूफ हमें मिलेगा किससे, इस एक्टिविटी 2.3 से। इस एक्टिविटी से हमें ये प्रूफ मिलेगा कि जो फूड का डाइजेशन हमारे माउथ में ही स्टार्ट हो गया और कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन स्टार्ट हुआ है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो टेस्ट ट्यूब्स लेंगे। ये आप देख पा रहे हैं दो टेस्ट ट्यूब, एक को लेबल ए कर लिया और एक को लेबल हमने बी कर लिया। जो ए टेस्ट ए टेस्ट ट्यूब है इसके अंदर हमने बॉइल्ड राइस डाल दिए टेस्ट ट्यूब बी के अंदर हमने बॉइल्ड राइस को डाला आफ्टर च्यू करने के बाद, मतलब कि दो टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने फर्स्ट टेस्ट ट्यूब में तो ऐसी बॉइल्ड राइस जो हैं उनको डाल दिया इसमें, और बी में हमने अच्छे से चबा के उसको फिर डाला उसके अंदर, और फिर हम दोनों के अंदर ड्रॉप बाय ड्रॉप डालेंगे आयोडीन सॉल्यूशन। आयोडीन सॉल्यूशन आपने सिक्स क्लास में भी पढ़ चुके हो। जैसे ही आयोडीन सॉल्यूशन कार्बोहाइड्रेट्स के साथ या फिर स्टार्च के साथ ऐड होता है, ब्लू ब्लैक कलर देता है, और ब्लू ब्लैक कलर आएगा सिर्फ ए टेस्ट ट्यूब के अंदर, बी टेस्ट ट्यूब में नहीं आएगा, क्योंकि ए टेस्ट ट्यूब में जो राइस थे बॉइल्ड राइस उनके अंदर स्टार्च था, क्योंकि बॉइल्ड राइस के अंदर स्टार्च होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, तो कार्बोहाइड्रेट के साथ मिलकर जो आयोडीन सॉल्यूशन है वो क्या देगा, ब्लू ब्लैक कलर दे रहा है, जैसा आप इसमें देख रहे हैं। लेकिन इसमें तो ब्लू ब्लैक कलर नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि हमने इसके अंदर राइस को च्यू करके डाला था, चबा कर डाला था, और चबाने के बाद जो डाइजेशन हो चुका था किसका, कार्बोहाइड्रेट का, यानी कि बॉइल्ड राइस में से कार्बोहाइड्रेट तो ऑलरेडी चला गया, वो न्यूट्रिएंट बन गया, वो सिंपलर सब्सटेंसेस में ब्रेक डाउन हो चुका, यानी कि उसका डाइजेशन कंप्लीट हो चुका, इसीलिए यहाँ पर कोई भी कलर नहीं आया, क्योंकि यहाँ पर डाइजेशन जो है च्यू करने के बाद, यानी कि Buccal cavity में, माउथ में च्यू करने के बाद डाइजेशन हो चुका है कार्बोहाइड्रेट का। तो यहाँ से हमें प्रूफ मिलता है कि माउथ में ऐसा कुछ होता है जिसकी हेल्प से फूड का डाइजेशन स्टार्ट हो चुका, और वो क्या था, सलिवरी ग्लैंड। सलिवरी ग्लैंड से निकलता है सलाइवा, जो हमारे कार्बोहाइड्रेट को ब्रेक डाउन कर देता है और उसको स्मॉलर पीसेस के अंदर तोड़ देता है। तो यहाँ पर ये टॉपिक ख़त्म हो गया। इसके बाद एक ब्लू बॉक्स यहाँ पर हमारा रह गया था। ब्लू बॉक्स में आपको मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ के बारे में बताया गया है। मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ आप, अ, सुनते हैं, जिन्हें हम कहते हैं दूध के दांत, मिल्क टीथ। क्या होता है जब हम इन्फेंट होते हैं, यानी कि हम शिशु होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, उस टाइम पर हमारे जो दांत हैं, हमारे टीथ फॉल ऑफ करने लगते हैं at the age between six to eight, यानी कि जब आप छः से आठ साल के होते हैं तो हमारे टीथ जो हैं वो एक एक करके गिरने लगते हैं। ये फर्स्ट सेट होता है टीथ का। जब हम एक दो साल के होंगे उस टाइम पर ये ग्रो करते हैं और छः से आठ साल के दौरान ये टूटने लगते हैं। इनको हम कहते हैं मिल्क टीथ। ये टेम्प्ररी टीथ होते हैं, ये सिर्फ हमें स्टार्टिंग में आते हैं, जो छः से आठ साल की उम्र में टूटना शुरू हो जाते हैं। उसके बाद उनकी जगह पर नए दांत आते हैं, नए टीथ ग्रो करते हैं, जिन्हें हम कहते हैं परमानेंट टीथ। और ये हमारी लाइफ के साथ जब तक हम जिएंगे तब तक हमारे माउथ में रहते हैं।
और कब गिरना स्टार्ट होंगे? जब हम ओल्ड हो जाते हैं, जब हम बूढ़े हो जाते हैं, उस टाइम पर गिरना स्टार्ट होंगे, या फिर किसी डिजीज़ के कारण भी टूट सकते हैं। लेकिन ये परमानेंट टीथ होते हैं। अगर आप बिल्कुल सही हैं, आपको कोई डिजीज़ नहीं है टूथ से रिलेटेड, तो ये आपके थ्रू आउट द लाइफ रहते हैं। जब तक आप जियोगे तब तक रहेंगे, और ओल्ड एज में यानी कि बूढ़े होने के बाद धीरे धीरे अपने आप गिरने लगेंगे, जो कि नॉर्मल होता है, ये सबके साथ होता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं स्वीट्स एंड tooth decay. इसमें क्या होता है, कई बार क्या होता है, आपके जो टूथ हैं वो टूट जाते हैं, गिरने लगते हैं, उनमें पेन होता है। ऐसा क्यों होता है? जिसे कहते हैं ना हम हिंदी में आम भाषा में कहते हैं कि दांत में कीड़े लगना। एक्चुअली क्या होता है, वो हमारे टूथ में कैविटीज़ हो जाती हैं, जिसे हम कह देते हैं नॉर्मल, नॉर्मली हम कह देते हैं कि जो है दांत में कीड़ा लग गया या पेन हो रहा है उसके अंदर। उसमें क्या होगा, कई बार आप खाना खाने के बाद जब आप अपने टीथ को अच्छे से क्लीन नहीं करते हैं या फिर हम ब्रश नहीं करते हैं, तो क्या होगा, हमारे टीथ के अंदर हमारे दांतों के साथ कुछ ना कुछ फूड पार्टिकल अटैच रह, रहता है, जिससे जो निकल नहीं पाता और वो फूड बन जाता है उन बैक्टीरियाज़ के लिए जो हमारे माउथ में रहते हैं। हमारे माउथ में बैक्टीरियाज ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, लेकिन वो हार्मफुल नहीं होते। बट अगर वो फूड हमारे टूथ में चिपका हुआ रह गया, वहीं पर अटैच रह गया, तो ये बैक्टीरिया उस फूड को खाने लग जाएंगे और ये हार्मफुल हो जाते हैं। उस टाइम पर बैक्टीरिया जैसे ही उस फूड को खाएंगे, उसमें से शुगर को ब्रेक डाउन करेंगे, धीरे धीरे एक एसिड रिलीज़ करते रहते हैं। वो एसिड अगर रिलीज़ हुआ हमारे टूथ में तो हमारे टूथ को डिके करना स्टार्ट कर देता है, ख़राब करना स्टार्ट कर देगा और वहाँ पर बन जाएगी कैविटी, यानी कि हमारा दांत खोखला हो जाएगा। उसी प्रोसेस को हम कहते हैं tooth decay, यानी कि यहाँ पर हमारा टूथ ख़राब हो जाएगा, उसमें दर्द होने लगेगा, पेन होगा और बहुत ज़्यादा केसेस में तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है, हमारे टूथ लॉस हो जाते हैं, यानी कि हम अपने दांतों को खो देते हैं। और ये कब होता है, जब हम इस तरीके का फूड खाएं, जैसे चॉकलेट, टॉफ़ीज़ वगैरह, कोल्ड ड्रिंक्स आप खाते हो जिनमें शुगर प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा होता है। तो इस तरीके का फूड खाने के बाद हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम अपने दांतों को अच्छे से क्लीन करें, ब्रश करें, कुल्ला कर सकते हैं हम। और दिन में कम से कम दो बार आपको ब्रश करना चाहिए अपने माउथ को हर, हर खाना खाने के बाद, यानी कि एवरी मील, हर जब भी आप खाना खाओ जिस भी टाइम, उसके बाद अपने माउथ को अच्छे से रिंस करें, अच्छे से कुल्ला करें, ताकि कोई भी जो फूड पार्टिकल हमारे माउथ में अटैच नहीं रह जाए। यहाँ पर हम ये टॉपिक फिनिश करते हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।